हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? वेलकम टू माय चैनल अपने पत्नी को खुश कैसे रखें। आज इस वीडियो में इस टॉपिक पे बात करेंगे, अपने पत्नी को खुश कैसे रखें। फ्रेंड्स, पिछले वीडियो में आप लोग से बातचीत की थी अपने पति को खुश कैसे रखें। आप लोग नहीं देखे होंगे तो चेकआउट कीजिएगा, चैनल पे अवेलेबल है। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे वीडियो की नई नोटिफिकेशन इजीली मिल जाए। सबसे पहले तो बताना चाहूँगी कि आप गुस्से में भी अपनी पत्नी को रिस्पेक्ट दें, इज्जत दें। गुस्से में भी अपशब्द ना बोले। कुछ हस्बैंड लोगों की आदत होती है, जब गुस्सा आता है तो गाली गलौज, उल्टा सीधा, कुछ लोग तो मारपीट भी करने लगते हैं। ऐसी नीच हरकत ना करें। फ्रेंड्स, आपकी पत्नी जैसी भी है कभी वो चेंज नहीं होगी अब। लेकिन अगर आप गुस्से में उनको गाली देते हैं, मारपीट करते हैं, उल्टा सीधा बात बोलते हैं, तो क्या होगा, आपके रिश्ते में तनाव बनेगा, दूरियां बनेगी, आपकी पत्नी आपका इज्जत नहीं करेगी, जिससे आपके बीच से प्यार ख़त्म हो जाएगा। तो ऐसी नीच हरकत ना करें। अब हम जान लेते हैं तीन बातें जिससे आप अपनी पत्नी को बेहद खुश रख सकते हैं। मैं पहली बात आती है फ्रेंड्स, अपने पत्नी में कमियां ना निकालें। कुछ हस्बैंड लोगों की आदत होती है अपने पत्नी में कमियां निकालना। नहीं, आपकी पत्नी जैसी भी है उन्हें स्वीकार कीजिए और आप कोशिश कीजिए कि आप अपने पत्नी की जो कमी है वो दूर कर पाएँ। फ्रेंड्स, लड़की अपना घर परिवार जन्म दिए हुए माँ बाप को छोड़कर हस्बैंड के पास आती है। आप एक बार सोचिए, अगर हस्बैंड से इज्जत, प्यार, रिस्पेक्ट नहीं मिलेगा वो कहाँ जाएगी? आप कितने भी महंगे तोहफे लाकर अपनी पत्नी को देंगे, जेवर, गहने, साड़ी कुछ भी लाकर दे देंगे, आपकी पत्नी कभी खुश नहीं रहेगी जब तक आप उनमें कमियां निकालते रहेंगे। अगर उनमें कुछ कमी है तो आप पूरी कोशिश कीजिए उनकी कमी को दूर कर पाएं, लेकिन बात बात पर अपने पत्नी में कमियां ना निकालें, इससे वो कभी खुश नहीं रहेगी। अपने पत्नी की कमियां दूर करें, उनको रिस्पेक्ट दें और अपने दाम्पत्य जीवन में खुशियां बनाएं। दूसरी बात आती है फ्रेंड्स, कंपेयर करना। कुछ हस्बैंड लोगों की आदत होती है अपनी पत्नी को दूसरी की पत्नी से कंपेयर करना। जैसे मेरे दोस्त की बीवी ऐसी है, मेरी बहन ऐसी है, मेरी भाभी ऐसी है। लोग कंपेयर करते हैं, मेरी बहन ज़्यादा पढ़ी लिखी है, तुम मेरी बहन की जैसी नहीं हो, मेरी भाभी ज़्यादा सुंदर है, तुम भाभी की जैसी नहीं हो, मेरी दोस्त की बीवी बहुत तेज़ है, बहुत स्मार्ट है, वो हर काम इजली कर लेती है, तुम नहीं कर पाती हो। इस तरह की कंपेयर बहुत से हस्बैंड लोग करते हैं। आप अपनी ज़िंदगी खुद ख़राब कर रहे हैं। ऐसी कंपेयर जब तक आप अपने घर में करते रहेंगे, आपके घर में लड़ाई झगड़े भी होते रहेंगे और आपकी पत्नी कभी खुश नहीं रहेगी, कभी आपसे खुश नहीं रहेगी। तो दूसरों से कंपेयर करना बंद कीजिए। फ्रेंड्स, दूसरों की बीवी कैसी है, आपकी बीवी कैसी है, ऐसे कंपेयर ना करें। उनमें भी कुछ कमी होगा, उनके हस्बैंड में भी अपनी बीवियों के अंदर कुछ कमी दिखता होगा, तो ज़रूरी नहीं है कि आपकी बहन जैसी है, आपकी भाभी जैसी है, आपके दोस्त की वाइफ जैसी है, वैसी ही आपकी बीवी होगी। नहीं, सभी का रंग रूप नेचर अलग होता है, इसलिए दूसरे की बीवियों से अपनी बीवी का कंपेयर ना करें। ऐसा कंपेयर जब तक आप करते रहेंगे कभी आपकी बीवी खुश नहीं रहेगी। तो ऐसी हरकत बंद करें और अपनी पत्नी को हमेशा खुश रखें। इसमें तीसरी बात आती है फ्रेंड्स, पत्नी के मायके वालों की रिस्पेक्ट करना। कुछ हस्बैंड ऐसे होते हैं जो पत्नी के मायके वालों की रिस्पेक्ट नहीं करते। मान लीजिए कि ऐसी हरकत आपकी पत्नी आपके घर में करे तो क्या आप बर्दाश्त कर पाएंगे? आपकी पत्नी आपके घर वालों को प्रॉपर इज्जत, प्यार, रिस्पेक्ट दे रही है, उसके साथ साथ आपको भी चाहिए कि जैसे आप अपने परिवार को, अपनी माँ बहन घर वालों को इज्जत रिस्पेक्ट देते हैं, वैसे ही पत्नी के मायके वालों को भी दे, अपने ससुराल वालों को भी दे। फ्रेंड्स, क्या है कि जब लड़का हो या लड़की, उसकी शादी होती है, उनके दो घर परिवार हो जाते हैं। आप अपने घर परिवार के जैसा ही अपने पत्नी के मायके वालों को भी रिस्पेक्ट प्यार दें, इससे आपकी पत्नी खुश रहेगी और हमेशा आप दोनों के बीच में खुशियाँ बनी रहेगी, आपका दाम्पत्य जीवन खुशहाल हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये तीन बातें आप अपनी लाइफ में ज़रूर अपनाएं और अपनी पत्नी को हमेशा खुश रखें, अपने दाम्पत्य जीवन को खुशियों से भर दें। क्या है कि जब आपकी पत्नी आपके घर में खुश रहेगी तभी धन दौलत आपके घर में बरकरार रहेगा, क्योंकि घर की लक्ष्मी जब तक खुश नहीं होगी, बाहर से लक्ष्मी आपके घर में कभी नहीं आएगी। तो आप इस बारे में क्या कहते हैं, अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिएगा, आपकी एक लाइक मुझे बहुत अच्छा लगता है। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ऐसे ही अच्छी बातों के साथ फिर मिलेंगे। Bye bye.